वापी समेत पारडी विधानसभा के दो मतदान केंद्रों पर मंगलवार सुबह से ही मतदाताओं की लंबी कतारें देखी गई। वोट देने के लिए उमड़े मतदाता शहरी क्षेत्र के मतदान केंद्रों पर दोपहर साढ़े बारह बजे से तीन बजे तक मतदान सुस्त रहा। राज्य सरकार के वित्त मंत्री और पारडी विधायक कनु देसाई ने अपने परिवार के साथ वापी के ज्ञानधाम स्कूल के मतदान केंद्र पर अपने मत अधिकार का उपयोग किया। खासकर पहली बार मतदान कर रहे युवाओं में भी काफी उत्साह देखने को मिला। मंगलवार सुबह सात बजे Vapi Gyandham school, Vapi town के बुथे, Vapi RGS high school, Sulpad और चनोद के मतदान केंद्रों पर मतदान प्रक्रिया आयोजित की गई थी। शहर के अधिकांश मतदाताओं ने लू की भविष्यवाणी के बीच सुबह का समय चुना। इसके चलते वापी शहर क्षेत्र में सुबह से ही मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की लंबी कतारें देखने को मिली। मतदान केंद्रों के बाहर बीजेपी और कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने अपने पक्ष में वोट करने की कोशिश की। खासकर दोपहर में मतदान केंद्र सूने नजर आ रहे थे। शाम होते होते मतदाता फिर से मतदान करने मतदान केंद्रों पर पहुंच रहे थे। वहीं दूसरी ओर पहली बार मतदान करने वालों में एक अलग ही जोश देखने को मिल रहा था। पिछले चुनाव में फर्जी वोटिंग या राजनीतिक दुश्मनी के चलते वोटिंग के दौरान कहीं भी दंगे की घटना नहीं हुई थी, लेकिन मंगलवार को वापी शहरी क्षेत्र के मतदान केंद्रों पर शांतिपूर्ण माहौल से मतदान प्रक्रिया पूरी हो गई। सिस्टम को इस बात से राहत मिली कि वापी में कोई बड़ा दंगा नहीं हुआ। हालांकि इस बार मतदान केंद्रों पर भी सभी सुविधाएं उपलब्ध सरकार द्वारा कराई गई थी।